तो जैसे कि चार नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि which term of AP is 78, बताओ इसका कौन सा टर्म 78 होगा। बताने की जरूरत है क्या? मुझे नहीं पता वो कौन सा टर्म है 78। बोले तो देखो ऐसे समझाता हूं, जब हम क्वेश्चन सही तरीके से लिखेंगे ना तो आंसर भी सही तरीके से आएगा, जब क्वेश्चन ही गलत तरीके से लिखेंगे तो पक्का आंसर गलत तरीके से आएगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा है वो? 4 है, और उसमें जो टर्म्स दे रखा है वो ऐसा दे रखा है 3, अगला क्या है 8, फिर 13, फिर 18 और डैश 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 78।
Four. Eight. Thirteen.
मुझे पता ही नहीं कौन से नंबर का, मुझे ये पता है फर्स्ट टर्म क्या है। तो आप यहां पे अगर मैं ए बोलूं तो ए बता सकते हो कितना है?
Three.
पक्का?
Yes sir.
फर्स्ट टर्म लेट नहीं करना है यहां पे, पहले से पता है आपको 3 है। और कॉमन डिफरेंस क्या है? 8 माइनस 3 कितना? आपको नहीं पता ये कौन सा टर्म है, तो क्या लेट करेंगे हम लोग? लेट करेंगे A N equals to 78। एक क्वेरी एक बच्चे की, बोलो।
Sir हम लेट कब करते हैं?
लेट तब करना है जब आपको पता नहीं हो। तो सर पिछले क्वेश्चन में पहले पार्ट में आपने लेट क्यों किया? वो इसलिए किया कि मैंने अपना फायदा दिखाया उसमें। मेरा फायदा क्या था मैं बताता हूं आपको। <clears throat> इस वाले क्वेश्चन में ये दो तो पता था पहले आपको, लेकिन अगर मैं इसे लेट नहीं करता तो ये जो 5 नंबर क्वेश्चन है ना, ये जो फिफ्थ पार्ट है इसका, उसमें कंफ्यूजन हो जाती है आपको, समझ गए? इसलिए मैंने लेट करा लिया आपसे। मैं जानता था आंसर तो यही आएगा, लेकिन मैंने अपना फायदा समझा कि एक तीर से दो निशाने हो जाए मेरे, इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। यहां पे ए एन पता है, बताऊं क्या क्या होगा फॉर्मूला जानते हो? अब आपको क्या लगाना है मैं पूरा नहीं करके बताऊंगा, देख लो, ये करना नहीं है, डू योर सेल्फ है, नोट नहीं करना। इधर देखो ये क्या होगा, <clears throat> A plus N minus one D equals to seventy eight. A पता है कितना है?
Yes.
3, एन पता है? नहीं पता, डी कितना है? 5 है, इक्वल्स टू 78। मत पूछना, अपने आप निकाल लेना, कर लोगे?
Yes sir.
ओके, चलो जरा अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कहता है कि find the number of terms in each of the following AP. यार सेम 4 के जैसा है क्वेश्चन, किसके जैसा है? 4 के जैसा। भाई उधर से किसी बच्चे ने आंसर बताया कि इसका आंसर 16 आएगा। चलो जी ये लो जी 16 आंसर आएगा, निकाल लेना आप। ओके, 5 नंबर क्वेश्चन भी सेम है, इसका फर्स्ट पार्ट जो है वो मैं लिख देता हूं, एक मिनट। सेम एज Question number 4, first part क्या दे रखा है बताना। फर्स्ट पार्ट है 7 13 19 डैश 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 205, करके बताऊं क्या इसको?
No sir.
और सेकंड पार्ट में क्या दे रखा है, छोड़ो ना यार, लिख लेना अपने आप, कर लेना अपने आप, डू योर सेल्फ है।
18.
अगर कोई गलती होगी तो कैलकुलेशन की गलती होगी, कॉन्सेप्ट की गलती तो बनती ही नहीं है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा हम लोग। कहता है कि check whether minus one fifty is the term of AP और नॉट। देखो एन कभी फ्रैक्शनल नहीं होता। अच्छा मान लो कोई आ, कुछ लोग आ, क्या करते हैं भाई, नॉन वेज खाते हैं, खाते हैं है ना, तो मुर्गा खाते हैं कुछ लोग। तो चलो मुर्गा लेने गए, नहीं यार ये वाला एग्जाम्पल थोड़ा वैसा रहेगा, रहने दो छोड़ो, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। इस कहानी को बहुत अच्छी तरीके से समझना भाई। जो रामलाल है, छोटा सा लड़का है, गडरिया है, गडरिया समझते हो, जो भेड़ बकरी चरा चराने जाता है उसको बोलते हैं गडरिया। तो स्कूल भी जाता है और खाली टाइम में ऐसा मतलब उनको चराने भी जाता है। तो एक बार उसने देखा यार कि ऐसे तो मैं थक जाता हूं, पढ़ाई भी नहीं कर पाता। जैसे हमारे यहाँ क्या होता है, बच्चों के जब अगले दिन एग्जाम होते हैं ना, तो टेस्ट वो मतलब हमारी क्लास में छुट्टी पे रहते हैं <laughs> ना, मतलब समझा समझा के थक गया कि छुट्टी मत करो, फिर भी चलो, बट फिर भी तो वो जो गडरिया है वो अपने पिताजी को कहता है देखो ऐसा है, मैं तो थक जाता हूं, तो मैं भेड़ बकरी चराने नहीं जाऊंगा, नहीं तो मुझे घोड़ा लाके दो, मैं घोड़े पे चढ़ के फिर इनको चराने जाऊंगा। भाई पिता ने कहा क्या बकवास कर रहा है यार तू। उसने कहा नहीं मैं तो जाऊंगा ही नहीं। और उस दिन शाम को खाना नहीं खाया, अगले दिन भी खाना नहीं खाया। आप पिताजी को पता चला अरे भाई इसने तो खाना नहीं खाया। आप भी भूख हड़ताल करते हो कभी कभी जब अपनी जिद मनवानी होती है तो, है ना, भूख हड़ताल करते हो और मतलब कोई काम धंधा बंद कर देते हो, है ना, हड़ताल। तो ऐसे उसने हड़ताल कर दी। अब हड़ताल कर दी तो फिर मरता क्या ना करता भाई। पिताजी ने बोला चल ठीक है दिलवाता हूँ, क्या करें भाई। घोड़े वाले के पास लेके गए। घोड़े वाले को बोला भाई ऐसा है देख, पैसे तो नहीं दूंगा मैं, लेकिन मेरे पास भेड़ और बकरियां बहुत है, वो दूंगा मैं तेरे को। उसने कहा चलो ठीक है वही ले लूंगा मैं। एक घोड़ा पसंद आया, पूछा गया भाई कितने का है, तो बताया कि भाई पंद्रह भेड़ दे दो तो एक घोड़ा मैं दे दूंगा। बात हो गई, फाइनल हो गया। लेकिन इन्होंने कहा नहीं यार पंद्रह नहीं, मैं तो बारह दूंगा, मैं बारह दूंगा। अब वो कहता है नहीं यार पंद्रह नहीं, आप चौदह दे दो। जाते हो ना आप भी मतलब दुकान पे तो ऐसे ही करते हो, है ना। तो वो कहता है चौदह दे दो। इधर से बोला गया नहीं बारह देंगे हम लोग। और ऐसे करके मामला सेटल हो गया, ना तुम्हारी ना हमारी, ऐसे जाके बोलते हो साढ़े तेरह, साढ़े तेरह, ओ माई गॉड, साढ़े तेरह कहां से लाओगे यार, समझ रहे हो?
साढ़े ग्रेड क्या?
<laughs> लाओगे क्या साढ़े तेरह? ये पैसे थोड़ना है, भेड़ देनी है, साढ़े तेरह कैसे दोगे? समझ गए? एन कभी भी फ्रैक्शनल नहीं होगा और नेगेटिव नहीं होगा। क्या? एन कभी भी फ्रैक्शनल नहीं होगा और नेगेटिव नहीं होगा। लिख देता हूं यहां पे, एन जीरो हो सकता है, एन जीरो हो सकता है, लिख दूं?
सर जीरो हो सकता है?
लिख देता हूं ताकि वो बात समझ में आ जाए आपको कि एन कभी भी फ्रैक्शनल नहीं होता। लिखो, अटेंशन प्लीज, लिखो जरा जल्दी से साथ के साथ, attention please. N N can not be negative और इन फ्रैक्शन। एन कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता और ना ही फ्रैक्शन में होगा। चलो जरा जो क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, कौन सा क्वेश्चन था वो?
Fifth.
फिफ्थ,
Six six six
सिक्स था। क्या बोल रहा था वो क्वेश्चन में? पहले नंबरिंग बताओ। AP 11 था, 8 5 2, मुझे नहीं पता, मैंने तो डैश डैश लगा के 150 मान लिया है, मान लिया है।
eight five five
अच्छा, जब आप इसका एन निकालोगे ना, तो एन निकाल के जो आएगा, लेट करेंगे, पता है ना आपको, लेट करेंगे a n equals to minus का 150, पता है ना आपको एनथ टर्म, मुझे नहीं पता ये फर्स्ट टर्म है, सेकंड टर्म है, थर्ड टर्म है। अभी भी कुछ बच्चे ना मतलब ऐसे देखते हैं, मुझे डर लगता है भाई। ए वन ए टू, तो इसको क्या मानेंगे? ए एन, ए एन क्या मानेंगे इसको?
N
ए एन। भाई उधर वाले बच्चों ने तो आंसर भी निकाल के ये भी बता दिया ये AP में नहीं है। एन जब निकालोगे तो 164 upon three, N can not be
minus में आएगा sir?
in fraction.
Sir one sixty four upon three minus में आएगा ना?
नहीं नहीं, पॉजिटिव आएगा ये, आप कैलकुलेट करोगे पॉजिटिव ही आएगा।
पॉजिटिव आएगा?
ओके, तो सो 150 minus 150 is
नेगेटिव ही है।
not a term of the given AP. कर लेना अपने आप, इसमें तो कुछ बताने वाली बात नहीं, छोटी सी बात बतानी थी, मैंने आपके लिए छोड़ दिया है, है ना? क्वेरी है आपकी, नेगेटिव में नहीं आएगा, आपकी कैलकुलेशन गलत होगी, एन पॉजिटिव आएगा।
नेगेटिव में आ रहा है।
ओके, आप ट्राई करना। चलो।